ShahrukhKhan, ये नाम सुनने के लिए कान तरस गए थे हम सबके, लेकिन ऊपर वाला जब देता है ना तो कान के पर्दे फाड़ देता है। पिछले कुछ हफ्तों से बॉलीवुड में सिर्फ तीन लेटर्स के इस छोटे से नाम srk ने धूम मचा रखी है। बैक टू बैक फिल्मों का अनाउंसमेंट, वो भी एक से बढ़कर एक। srk फैंस तो आजकल सातवें आसमान पे पहुंच गए हैं, लेकिन आठवें आसमान पे पहुंचते हुए देखा है आपने किसी को? नहीं, आज देख लेना। क्यों, आपको नहीं पता? Pathaan का ऑफिशियल मोशन पोस्टर रिलीज हुआ है मेरे दोस्त। रिलीज से पहले इसके बारे में कोई नहीं बोल रहा था और अब रिलीज के बाद इसके बारे में कोई ना बोले ऐसा हो नहीं सकता। एक्चुअली आज 25 जून को बादशाह के बॉलीवुड में पूरे 30 साल कंप्लीट हो गए हैं और राजा कुर्सी से सिर्फ तब हटेगा जब उसका मन करे। दुश्मन में इतनी ताकत है नहीं। पोस्टर में शाहरुख के हाथ में खतरनाक बंदूक है, चेहरे पे लाल गाढ़ा खून और आंखों में सामने खड़े इंसान को भस्म करने वाली आग। बॉस Pathaan के तेवर बवाल मचा रहे हैं और एंड में वो आवाज जिसको एक बार सुन लो तो पूरा दिन बन जाता है। स्वयं शाहरुख के शब्द कानों में पड़ते हैं, जल्दी मिलते हैं Pathaan से। मतलब पिछले चार सालों से जो लोग इस गलतफहमी को पाल के जी रहे थे कि बादशाह की कुर्सी खाली हो गई है, वो उस पर बैठने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन कहाँ जानते थे कि जिन आंखों में srk का करियर फिनिश होते हुए देखने के सपने सजाए हुए हैं, उन्हीं आंखों से पहले Pathaan, उसके बाद डंकी, फिर जवान और अब एक बार फिर से Pathaan के दर्शन करने पड़ेंगे। एक से बढ़कर एक फिल्म है। मतलब इससे ज्यादा फिल्मों की स्ट्रॉन्ग लाइनअप किसी और दूसरे एक्टर की मुझे दिख नहीं रही है इस टाइम। 2023 पूरे तरीके से srk के नाम लिखा जा सकता है, बस कंटेंट सॉलिड होना चाहिए तो कोई नहीं रोक सकता। जो लोग नहीं जानते बता दूं, Pathaan में शाहरुख एक अंडरकवर एजेंट का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं, मतलब चेहरे पे चेहरा लगा लेना। बाहर से ये एक्टिंग करेंगे विलन बनने की और खुद से बड़े विलन के बेस्ट फ्रेंड बन जाएंगे और फिर धीरे से एंड में असली हीरो बाहर निकलेगा और सबका बैंड बजा देगा। फिल्म में विलन वाला कैरेक्टर JohnnyAbraham प्ले कर रहे हैं और DeepikaPadukone का कैरेक्टर बहुत इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि इनकी वजह से ही Pathaan की दुश्मन के घर में एंट्री होगी। वैसे कुछ रिपोर्ट्स तो ऐसी भी आई थी कि yrf खुद का अपना एक कॉप यूनिवर्स बना रहा है जिसमें Pathaan को ज्वाइन करने के लिए वॉर से ऋतिक भैया की एंट्री होगी और टाइगर से सलमान खान भी Pathaan का साथ देने आएंगे। बोले तो फिल्म एक, लेकिन उसमें हीरो तीन तीन। अगर ऐसा हुआ ना दोस्त, जिसके सच होने के 99.99% चांसेस भी हैं, तो बॉलीवुड क्या पूरी दुनिया के सारे रिकॉर्ड्स टूट जाएंगे। लेकिन आप जानते हो शाहरुख कितनी भी अच्छी फिल्म कर लें, उनका परफॉर्मेंस कितना भी बढ़िया क्यों ना हो, या फिर उनकी आने वाली फिल्म्स ऑडियंस को खूब एक्साइटेड ही क्यों ना कर दें, कुछ लोग अपनी आदत से बाज नहीं आ सकते। उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ नफरत भरी हुई है, जिसको एक बार फिर से इस 30 सेकंड के Pathaan के मोशन पोस्टर ने बाहर निकाल दिया है। मतलब आप इमेजिन करके देखो, कोई इंसान किसी फिल्म से सिर्फ इसलिए नफरत करे क्योंकि उसका टाइटल Pathaan है। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं और कितना नीचे गिरोगे भाई? फिल्म को फिल्म की तरह एंजॉय क्यों नहीं करते हो? अपना एजेंडा अपने घर में चलाना। बाकी मेरे आपके बोलने से कुछ नहीं होगा, इनको जवाब तो खुद srk ही देंगे जब उनकी फिल्म रिलीज होंगी। अभी तो सिर्फ पोस्टर और टीजर आए हैं, पहले ट्रेलर आएगा फिर पूरी फिल्म। सिनेमा लवर्स तो देखो ShahrukhKhan के साथ हमेशा खड़े रहेंगे। तो बॉस कैसा लगा Pathaan का पोस्टर? बार बार येलो वाला फिल्टर देख के कहीं बोर तो नहीं हो गए? क्या लगता है Pathaan srk के करियर और बॉलीवुड दोनों को नई जिंदगी दे सकती है? नीचे लिख के बताओ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.